हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड आदाब। मैं हूं आपका दोस्त raja awasthi और आज के हमारे इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज एक बहुत ही कमाल का प्रोडक्ट हमारे पास आया है और वो है single axis foldable smartphone gimbal. ये सुनने में जितना यूनिक है उतना ही यूनिक है इसे यूज करने में। तो आइए फटाफट बॉक्स को करते हैं अनबॉक्स। एक कंप्लीट gimbal जहाँ पे इसे आप इस तरीके से ओपन कर लेते हैं एंड इसमें आपका लग जाता है कोई भी मोबाइल फोन, तो यहाँ पे आप मोबाइल फोन जो है उसे लगा सकते हैं। एंड अगर आप चाहें, ये आपको लगता है कि आपको भाई मोबाइल फ़ोन नहीं लगाना है, आपको लगाना है एक एक्शन कैमरा। एंड एक्शन कैमरे के लिए अलग से एक माउंट मिलता है, इसे असेंबल करना है। यहाँ पे इसके जो दो स्क्रू दिख रहे हैं, ये स्क्रू कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएंगे। एंड इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें एक एलन की मिलता है। इस एलन की के थ्रू जो है आप इसे टाइट कर लेंगे, तो मैं इसे टाइट कर लेता हूँ। तो सिंपल इस तरीके से ये जो है असेंबल हो जाता है और इसे अब आप लगा सकते हैं इसमें इस तरीके से प्रेस करके, फिर आप लगा सकते हैं अपने एक्शन कैमरा को। तो एक्शन कैमरा इस तरीके से लगा हुआ दिखाई देता है। आइए इसे इंस्टॉल करते हैं और इससे पहले मैं आपको सबसे पहले दिखाता हूं कि भाई ये कैसे इंस्टॉल होगा। तो मैं इसमें सबसे पहले अभी लगा देता हूं इसके साथ मोबाइल वाले एडाप्टर को। तो इस तरीके से मोबाइल का एडाप्टर मिल जाता है आपको। एंड इसके अलावा इसमें आपको मिल जाता है ये सी टाइप का केबल। सी टाइप केबल से आप इसे जो है चार्ज कर सकते हैं आसानी से। एंड इसके अलावा यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एक एक्स्ट्रा एलईडी जिससे आप शूट के समय यूज़ करते हैं। तो इतनी सारी चीज़ें आपको इसके अंदर मिल जाती है। इसमें और क्या-क्या चीज़ें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो गाइस इसमें आपको मिलता है ये single axis foldable gimbal built in five telescopic extendable adjustable rod. जी हाँ, यहाँ पे ये जो रॉड है आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं अलग-अलग फाइव स्टेप में। तो ये कुछ इस तरीके से जो है वो जो है लंबा हो जाता है, जितना आप चाहें उतना। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसे मैंने इस तरीके से टाइट कर दिया। सबसे पहले मैं इसमें अपना फ़ोन लगा लेता हूँ ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। तो पहले इसे क्लोज करते हैं एंड इसके बाद इसका सारा डिटेल जो है मैं आपसे शेयर करता हूँ। इसकी अच्छी बात यह है कि इसमें आपको एक ट्राइपॉड देखने को मिलता है। और अब मैं इसमें अपना जो smartphone है उसको यूज़ करके आपको प्रॉपर वे पे दिखाता हूँ। तो ये आपके लिए एक अच्छा प्रोडक्ट साबित हो सकता है। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ comment करना मत भूलिएगा। कुछ इस तरीके का smartphone होगा आपके पास भी, इसे आपको सिंपली इस तरीके से लगा लेना है। यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है अपने हिसाब से, जहाँ पे आपकी जो कीज़ हैं वो ख़राब ना हो या फिर इधर उधर ना जाए, आप इसे प्रेस कर सके आराम से। ये मैंने इस तरीके से एडजस्ट कर लिया, आप देख सकते हैं। और इसके बाद सिंपली यहाँ से ऑन करता हूँ, यहाँ से तो आप देखेंगे कि gimbal एक्टिवेट हो जाता है और अब ये बिल्कुल स्टेबल हो गया है ना। यानी अच्छी बात है कि भाई आपने gimbal जो है उसे बिल्कुल अच्छे से स्टेबल कर दिया है। और मैं क्या करता हूँ, इसके सारे फीचर्स को बताने के लिए इसकी स्क्रीन की रिकॉर्डिंग कर लेता हूं ताकि आपको इसकी डिटेल्स जो है वो देखने को मिल जाए। तो यहाँ पे पूरा सेटअप हो गया है। अब इस सेटअप की सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे देखिए मेरा जो Single Axis Gimbal है और इससे आप यूज़ कैसे करेंगे तो इसका पूरा डिटेल मैं आपसे यहाँ पे शो करता हूँ। सबसे पहले इसकी अच्छी बात यह है कि आप इसे एक इस तरीके से आप चाहें तो इसे लंबा कर सकते हैं, यहाँ से इसे फोल्ड करके अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं कि भाई आपको इस एंगल पे चाहिए तो ये इस एंगल पे आ गया। तो यदि आप कहीं पर भी जाते हैं तो इसके साथ आप आराम से इस तरीके से फोटो एंड वीडियो जो है क्लिक कर सकते हैं। अब भाई फोटो एंड वीडियो को यदि आपको क्लिक करना है तो आपको सबसे पहले आपके दिमाग में आता है कि भाई क्लिक कैसे करेंगे। तो यहाँ पे इसके लिए एक रिमोट दिया हुआ है एंड इस रिमोट को आप इस तरीके से निकाल भी सकते हैं एंड अगर आप चाहें तो इसे यहाँ पे लगा भी सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इस रिमोट को लगाए लगाए एक बार इसे ब्लूटूथ से जो है कनेक्ट कर लेता हूँ। ब्लूटूथ से कनेक्ट करने के बाद आप इसे रिमोटली यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगा। आपको इस तरीके से स्टिक को पकड़ना है और स्टिक को पकड़ने के साथ साथ आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं कुछ जो है पिक्चर्स ले लेता हूँ। तो ये पिक्चर नंबर वन एंड यहाँ पे ये picture number two and picture number three. तो इस तरीके से मैंने तीन चार पिक्चर्स ले ली हैं। और अगर आपका कंटेंट क्रिएशन का काम कहीं गए हैं और वहां पे आपको इस स्टिक का काम है जिसमें आप कुछ पिक्चर हॉरिजॉन्टल लेना चाहते हैं और कुछ वर्टिकल लेना चाहते हैं, तो सिंपली देखिए यही है सिंगल एक्सिस का कमाल। यहाँ पे जस्ट मैंने ये कैमरा जो है अपना सेट किया हुआ है और अब मैं थोड़े दूर चला जाता हूँ और यहाँ से अब मुझे कुछ पिक्चर्स लेने, तो ये जो है ब्लूटूथ रिमोट है और ब्लूटूथ रिमोट का बेनिफिट ये है कि यहाँ से जैसे मैंने ये एक पिक्चर क्लिक किया, अभी अगर मैं चाहूँ तो इस वर्टिकल है उसे हॉरिजॉन्टल कर सकता हूँ। तो ये एक सिंगल क्लिक अगर मैं करता हूँ तो अब आप देख सकते हैं हॉरिजॉन्टल हो गया है। और अब यहाँ पे सिंपली मैं एक क्लिक करता हूँ, देन मेरी जो पिक्चर है वो क्लिक हो जाती है। अगर आपको लगता है कि आपको कोई वीडियो बनाना है, सिंपली आप इसे वीडियो मोड में ले जाएं। यहाँ से मैं वीडियो मोड में लेके जाता हूँ और वीडियो मोड में लेके जाने के बाद अगर मैं इसमें एफपीवी का मज़ा लेना चाहता हूँ तो आप देखिएगा आप इसमें एफपीवी का मज़ा भी जो है ले सकते हैं। सिंपली मैंने इससे पहले रिकॉर्ड बटन दबा दिया तो ये वीडियो मेरा रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो गया है। और अब अगर मैं यहाँ पे इसके एफपीवी वाले बटन को ऐसा क्लिक करके रखता हूँ तो आप देख सकते हैं कि अगर आप रील वगैरह बना रहे हैं तो यहाँ पे ये कुछ इस तरीके से जो वीडियो है आराम से 360 डिग्री यानी रोटेट कर सकता है, जो कि बहुत बढ़िया लगता है देखने में। तो गाइज इतने सारे कमाल के फीचर्स के साथ आता है, तो आप इससे रील्स बनाना चाहें तो रील्स बना सकते हैं, आप कंटेंट क्रिएशन करना चाहें कंटेंट क्रिएशन कर सकते हैं। यह है Digitek का DSG-003 ACH single axis foldable smartphone gimbal. तो ये आपके लिए परफेक्ट हो सकता है यदि आपका कंटेंट क्रिएशन का काम है। एंड अगर मैं इसके प्राइसिंग की बात करूं, 2998 इसकी जो है एक्चुअल प्राइस है और मैंने लिंक जो है इसका Buy Link डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। Check out the buy link and वहां से इसे बाय कर सकते हैं। सो गाइज आपको ये Single Axis Foldable Gimbal कैसा लगा आप हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपके comment का वेट करूंगा। और यदि आपने इसे बाय कर लिया है और अगर आपने इसे यूज़ किया, आप देख सकते हैं मैं इसे किस भी एंगल में ले आ रहा हूं, चूंकि इसमें सिंगल एक्सिस है तो कहीं पर भी किसी भी प्रकार से जो है इसमें जर्क आपको देखने को नहीं मिलता है। और किसी भी एक्सिस से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसमें आप जो है शूट कर सकते हैं। यदि आप इसमें वॉक कर रहे हैं, मान लीजिए आप वॉकिंग करते करते आपको शूट करना है, तो आप जिस भी एंगल से इसे दिखाना चाहें आप इस ईजिली किसी भी एंगल से जो है दिखा सकते हैं। ये इतना कमाल का है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आज का यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much, keep watching and इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखिएगा। Thank you so much, bye bye.